नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। आज राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार Ajit doval जी श्रीलंका के दौरे पे गए। उससे पहले सीमा विवाद को लेकर नेपाल के दौरे पर जो है भारत के सैन्य अधिकारी, थल सेना अध्यक्ष, रॉ के प्रमुख और विदेश सचिव भी गए थे। और आज उन जिस तरह से जो श्रीलंका में NSA डोभाल का जाना, तो चीन को जो है मिर्ची लग गई है, चीन बौखला गया। चीन का कहना है कि भारत जो है अपने पड़ोस के छोटे-छोटे देशों को डरा धमका रहा है। तो इसमें अब कौन सी बात हुई है और किस बात के लिए जो है चैन, चीन को इस तरह जो है डर, डर लग रही है भारतीय सेना, सैन्य अधिकारियों और भारतीय जो है ब-, उच्च स्तरीय अधिकारियों को अपने पड़ोसी देशों के साथ अगर जाते हैं और वहाँ पर विचार विमर्श करते हैं तो उससे किस बात की मिर्ची लग रही है। हमारे साथ जुड़ रहे हैं विदेश मामलों के जानकार भी हैं और ये राजनीतिक विश्लेषक Pawan Tyagi जी। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज NSA डोभाल को श्रीलंका जाना, तो उसमें क्यों इस तरह बौखलाहट हो रही है, आप किस तरह से लेते हैं इस बात को?
देखिए, ये जो डोभाल साहब का श्रीलंका दौरा है ये बहुत महत्वपूर्ण है और आप समझिए कि हमारे व्यापारिक रिश्ते भी श्रीलंका के साथ हैं, लेकिन ये इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है। और चीन की जो बौखलाहट आपने कही कि चीन की बौखलाहट क्यों है, वो केवल इसलिए है कि चीन वहाँ जो श्रीलंका है इस, इसको लेकर बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव एक बना रहा है, बीआरआई, और वो अगर वो बनाता है तो जो हमारा हिंद महासागर है उसमें दखल अंदाजी चीन की डायरेक्ट हो सकती है। और इसको रोकने के लिए श्रीलंका तक बीआरआई का बनना, उसमें श्रीलंका का शामिल होना, ये रोकना बहुत ज़रूरी है। इसके लिए भारत सरकार, मोदी सरकार ने ये योजना बनाई कि वो श्रीलंका को अपने देश की तरफ मिलाए, तो वहाँ विकास के काम जैसे कि पोर्ट का निर्माण है और बाकी चीज़ें हैं, उसके लिए और सुरक्षा के मुद्दे पर श्रीलंका को अपने पक्ष में करे। तो ये हमारे व्यापारिक रिश्ते पहले से रहे हैं, लेकिन चीन की एक विस्तारवादी नीति ये है कि वो अड़ोसी पड़ोसी देशों को पहले लोन देता है, उनके यहाँ विकास के नाम पर इन्वेस्ट करता है और उसके बाद उनको वो गुलाम बनाने की नीयत से वहाँ फिर अपने पैर जमाता है और बाद में फिर वो कब्जा कर लेता है, जैसा कि पाकिस्तान को हमने देखा। तो चीन की तरफ से एक प्रपोजल श्रीलंका को दिया गया था कि हम आपके यहाँ पोर्ट का निर्माण करेंगे, हम आपके यहाँ सड़कें और बाकी चीज़ें बनाएंगे, तो बीआरआई बनाने के लिए आप हमारी मदद करिए, हमको अपना जो जल मार्ग है उसमें हमें आप अपना एंट्री करने दीजिए। इसी बात से परेशान होकर, क्योंकि अगर चीन श्रीलंका में आकर बैठता है और अपना बिजनेस भी उस रास्ते से चलाता है, वो जल मार्ग से बीआरआई के जरिए, तो ये भारत के लिए भी चिंता का विषय है और खतरे का विषय भी है। और इसलिए मोदी जी के एक विशेष दूत के रूप में आप कहिए और संकट मोचन के रूप में भी डोभाल साहब हैं, इसलिए वो श्रीलंका गए।
और श्रीलंका में सुरक्षा के मुद्दे पर, व्यापार के मुद्दे पर और चीन की दखलंदाजी रोकने के लिए ये डोभाल साहब का दौरा है, क्योंकि उनको केंद्रीय मंत्री का भी एक दर्जा मिला हुआ है और सुरक्षा के प्रमुख वो हैं ही, NSA हेड जो है। इसलिए चीन को एकदम बौखलाहट हुई कि यार ये तो जो है श्रीलंका में भी दखल कर रहे हैं। दूसरा आप देखिए, एक तरफ तो ये श्रीलंका दौरा कर रहे हैं NSA, उधर जो है सेना के जो चीफ हैं हमारे एम एम नरवणे और भारत के विदेश सचिव हर्ष श्रृंगला और रॉ के चीफ सामंत गोयल, ये तीनों बड़े अधिकारी ये नेपाल में हैं। और इनका नेपाल दौरा भी इसी बात को लेकर है कि चीन वहां दखलंदाजी चाहता है। सी पैक के जरिए वो चाहता है कि नेपाल में भी अपने व्यापारिक रिश्ते और वो जो रोड निकलेगी उसमें जगह मिल जाए, तो फिर वो सड़क मार्ग से, रेल मार्ग से नेपाल में भी दखलंदाजी करने का विचार कर रहा है। और पिछले दिनों जो हमने देखा कि नेपाल ने भी एक विवादित नक्शा जारी किया और वो जो भारत की क्षेत्रफल है, क्षेत्र की जो चीज़ें हैं, काला पानी, लिपुलेख, लिम्पिया धारा, उनको उसने अपना क्षेत्र दिखा दिया, एक खामोखा विवाद खड़ा किया। वो भी चीन के इशारे पर हुआ था। चीन की राजदूत जो वहां पर है नेपाल में, उसकी दखलंदाजी उसमें देखी गई थी और उसके बाद कुछ रिश्तों में कड़वाहट आई थी। लेकिन अब सब कुछ ठीक करने के लिए हमारे तीन अधिकारियों का वहां दौरा करना ये जताता है कि भारत के जैसे पहले नेपाल से रिश्ते रहे हैं। हमारे रक्षा मंत्री ने कहा कि हमारे नेपाल के साथ रोटी बेटी का रिश्ता है, हमारे व्यापारिक रिश्ते भी हैं, तो ये उन रिश्तों में कड़वाहट जो आई थी उसको ठीक करने के लिए विदेश सचिव का जाना, हमारे रो चीफ का जाना, क्योंकि वो जायजा ले रहे हैं कि अगर कुछ चीन के साथ हमारी कड़वाहट आगे बढ़ती है तो उस कंडीशन में नेपाल से हमें कहां-कहां क्या तैयारी करनी पड़ेगी, और इसलिए अपनी तैयारी को कर रहे हैं। क्योंकि आप देखिए कि जो चीन है वो हमारे लद्दाख एरिया में डटा हुआ है, पीछे हटा नहीं है, और अब बर्फ पड़ने लगी है, माइनस डिग्री टेम्परेचर हो जाएगा, उसमें उसने पक्के बंकर बना लिए हैं। तो इसका मतलब वो हमेशा हमें परेशान करने की नीयत से वहां जमने के मूड में है। ऐसे में एक ही रास्ता भारत के पास बनता है कि जो मित्र देश हैं उनसे वो मदद इस रूप में ले कि वो व्यापार भारत के साथ करें, चीन के साथ मित्रता उनकी ना बढ़े, ना व्यापार बढ़े। और भारत ने जिस तरह से पिछले दिनों ऐप पर बैन किया है, व्यापार पर प्रतिबंध लगाए हैं चीन के, इससे भी चीन बौखलाया है, क्योंकि उसको अरबों खरबों रुपए का नुकसान हुआ है। और आपको बताऊं, कई लाख करोड़ रुपए का नुकसान केवल और केवल मोदी जी के एक नारे ने, लोकल फॉर वोकल जो नारा दिया है मोदी जी ने, इस नारे के तहत ये जो हमारी दीपावली वाला गया है समय, इसमें कई लाख करोड़ का व्यापार चीन से होता था। दिए आते थे वहां से, लड़ियां आती थी बल्ब की, बल्ब आते थे और खिलौने आते थे, जो बच्चों के खेलने की बंदूकें होती हैं, पटाखा छोड़ने की, वो आया करती थी, और बहुत सारा सजावट का सामान जिसकी कीमत लाखों में है, करोड़ों में, कई लाख करोड़ का व्यापार, और ये ठप कर दिया मोदी सरकार ने। तो लोकल फॉर वोकल को बढ़ावा दिया, तो लोकल कंपनियों में इसका लाभ मिला है। देश में कुम्हार जाति जो है दिए बनाती है, मिट्टी के दिए उनके बिके हैं, इससे हमारे देशवासियों का, किसानों का भला हुआ है। और ये जो झटका मोदी जी ने दिया है, झटके पे झटका, चीन इससे पूरी तरह बौखलाया हुआ है। और अब वो ये देख रहा है कि भारत हमारी आंख में आंख गाड़े हुए बैठा है, जरा सी एक हरकत की तो उसके सैनिकों को उसका जवाब मिलता है। अब भारत ये तय कर रहा है आगे आने वाले समय में कि वो चीन और पाकिस्तान से एक साथ अगर उसे शायद करना पड़े तो पीओके वाले मैटर पे भी और लद्दाख में भी, दोनों मोर्चों पर एक साथ मुकाबला करना पड़ेगा। और ऐसे में भारत अपने मित्र देशों को मजबूत कर रहा है, उनसे रिश्ते मजबूत कर रहा है, सुरक्षा का जायजा ले रहा है। और इसलिए ये जो दौरा है हमारे सेना प्रमुख का, हमारे रो प्रमुख का, हमारे NSA प्रमुख का, ये पड़ोसी मुल्कों का दौरा, ये हमारा अपना अंदरूनी मामला है। लेकिन चीन क्या बोलता है? चीन बोलता है कि भारत तो जो है नेपाल में दखलंदाजी कर रहा है। वो कहता है जी चीन में आप जो है नेपाल में जाके उनके सैनिकों को ट्रेनिंग दे रहे हो। भाई चीन को ये नहीं पता कि नेपाल के नागरिकों की तो पूरी एक रेजिमेंट, पूरी गोरखा रेजिमेंट वो तो नेपाल के लोगों की ही है और वो हमारे देश की सुरक्षा कर रहे हैं। और पहाड़ी एरिया में उनके ऊपर काफी कुछ दरमदार रहता है। चीन के सामने अगर वो डटे हुए हैं तो गोरखा रेजिमेंट ही डटी हुई है पहाड़ी एरिया में। तो चीन को ये नहीं पता कि देश की आज़ादी के बाद से ये तो चल रहा है, ये कोई मोदी सरकार ने थोड़ी किया है। हाँ, अब इसमें और तेजी लाई जा रही है और जो महत्वपूर्ण क्षेत्र हैं, सीमा से लगे हुए एरिए हैं, उनमें अब नेपाल के ये रिटायर लोग जो होंगे इनको भी सरकार की बसाने की योजना है भारत के क्षेत्र में। और नेपाल से हमारे रिश्ते हमेशा ही मधुर रहे हैं, तो इसलिए चीन का बौखलाना समझ में आता है, क्योंकि चीन को लग गया कि भारत झुकने वाला नहीं है, ना भारत डर रहा है, ना रुक रहा है, और लगातार चीन को पटकनी पे पटकनी दे रहा है। आर्थिक नुकसान उसको इतना करा दिया है कि अब चीन के अंदर मैं बता रहा हूं कि इस समय हालात ये हैं कि वहां के नागरिक वहां की सरकार के विरुद्ध हो गए हैं। वो कहते हैं साहब रोजगार नहीं रहा, दिए बनाते थे, बंदूक बनाते थे, खिलौने बनाते थे, ये मोदी सरकार ने यहाँ के व्यापारियों को जो बैंकों से लोन दिया है, मुद्रा लोन जो दिया है, और लोकल फॉर वोकल के तहत युवाओं को रोजगार जो दिया है, किसानों को जो स्वरोजगार का प्रोत्साहन दिया जा रहा है, इसमें अब चीन को लग रहा है कि आगे आने वाले एक दो साल के अंदर चीन के पास कुछ भी बचने वाला नहीं है। भारत में वो एक दो रुपए का भी इन्वेस्टमेंट नहीं कर पाएगा, क्योंकि भारत धीरे धीरे नियम कायदे कड़े कर कर चीन से तो अपना व्यापार समेट रहा है और अन्य देशों को में संभावना तलाश रहा है। इसी को लेकर ये दौरा हमारे अधिकारियों का था। विदेश सचिव भी नेपाल इसलिए गए थे। आगे आने वाली कई परियोजनाएं मोदी सरकार ने बड़ा पावर हाउस जो पन बिजली घर है वो लगाने के लिए ऑलरेडी काम चल रहा है नेपाल के अंदर। श्रीलंका अभी हमारा अगला पड़ाव होगा और व्यापारिक रिश्ते मधुर होंगे, सैन्य रिश्ते भी मधुर होंगे। NSA डोभाल का श्रीलंका दौरा इस बात को जता रहा है कि आगे आने वाले समय में यदि हमें हम युद्ध करना पड़े चीन या पाकिस्तान से, तो श्रीलंका एक ऐसी भूमि होगी जो हमारा निर्णायक भूमिका निभाएगी।
रणनीति के बारे में हमारे दर्शकों को बताया। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।